Guna BJP उपाध्यक्ष और समर्थकों पर FIR, पार्टी पदाधिकारी को धमकाया, तुम यूपी के ग्वाल नहीं जाओ, सीएम डॉक्टर Yadav के खिलाफ नारेबाजी। नमस्कार, मैं श्वेता आपका द khabardar news में स्वागत करती हूं। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर। Guna में भारतीय जनता पार्टी के जिला उपाध्यक्ष हीरेंद्र सिंह उर्फ बंटी बना पर सिटी कोतवाली में FIR दर्ज हुई है। उन पर पार्टी के ही Guna जिला उपाध्यक्ष व Yadav महासभा के कार्यकारी प्रदेशाध्यक्ष आर एन Yadav को धमकाने और सीएम डॉक्टर मोहन Yadav के खिलाफ नारेबाजी के आरोप हैं। बंटी बना की मौजूदगी में उनके समर्थकों ने Yadav पर घर पर तोड़फोड़ की है। इस पूरे विवाद की Yadav ने कॉल रिकॉर्डिंग्स और सीसीटीवी फुटेज भी जारी कर दिए हैं। कॉल रिकॉर्डिंग में बंटी बना आर एन Yadav को कहते हुए सुनाई दे रहे हैं कि तुमने मेरा चुनाव में विरोध क्यों किया, तुम यूपी के ग्वाल हो, वहीं जाओ। Yadav ने घटना के अगले 30 दिसंबर को इसकी शिकायत कोतवाली में दर्ज कराई थी। जांच के बाद पांच लोगों पर नामजद केस किया गया। FIR के मुताबिक घटना 29 दिसंबर की रात ग्यारह बजकर सत्रह मिनट पर हुई है। बंटी बना अपने 10 से 15 साथियों के साथ आए। वे पिस्तौल, बंदूक और धारदार हथियार लिए हुए थे। घर पर डंडे और पत्थरों से हमला किया, नेम प्लेट तोड़ दी, अंदर घुसकर भी तोड़फोड़ की। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन Yadav मुर्दाबाद के नारे लगाए और यादवों को अपशब्द कहे हैं। बंटी बना BJP की ओर से राघोगढ़ सीट से विधानसभा चुनाव लड़े थे। जयवर्धन सिंह से उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। विधानसभा चुनाव में मिली हार पर विवाद। BJP नेता और अखिल भारतीय वार्षिक Yadav महासभा के कार्यकारी प्रदेशाध्यक्ष आर एन Yadav Guna शहर की भार्गव कॉलोनी में रहते हैं। वह मूल रूप से उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, लेकिन पिछले 30 साल से मध्य प्रदेश में रह रहे हैं। उनके पास 29 दिसंबर को रात बंटी बना का कॉल आया। विवाद विधानसभा चुनाव में मिली हार को लेकर है। कॉल करने के बाद घर जाकर हमला करने के कुछ देर बाद बंटी बना अपने कुछ समर्थकों के साथ आर एन Yadav के घर पहुंच गए। आवाज लगाकर आर एन Yadav को बुलाने का प्रयास किया, लेकिन वे बाहर नहीं निकले। इस पर से बंटी बना के साथ रहे कुछ युवाओं ने आक्रोश जताते हुए निवास पर हंगामा कर दिया। कुछ देर रुकने के बाद सभी लोग चले गए। बंटी बना ने दी थी सफाई, समर्थकों को लेने गया था। मामला सामने आने के बाद भाजपा उपाध्यक्ष हीरेंद्र सिंह भी सामने आए थे। उन्होंने अपनी सफाई में कहा था कि टिकट मांगना सभी का हक है, टिकट किसी एक को ही दिया जा सकता है, जिसे टिकट मिले बाकी सभी को उसके लिए काम करना चाहिए। मेरी जानकारी में आया था कि आर एन Yadav ने पार्टी प्रत्याशी के खिलाफ काम किया है। उन्होंने कहा, आर एन Yadav से फोन पर बातचीत कुछ कार्यकर्ताओं ने सुन ली थी। मुझे कर्मचारी ने बताया था कि समर्थक Yadav के घर जाने की बात कर रहे थे। इसके बाद मैं अपने ड्राइवर और कर्मचारी को लेकर Yadav के घर पहुंचा, समर्थकों को समझाकर वापस ले आया। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिज़ाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.